नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लोकेंद्र सिंह और डीएनए हिंदी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एक बार फिर मैं आपके सामने हाजिर हूं क्राइम की एक कहानी लेके। आज की जो कहानी है वो ऐसा लगता है कि किसी बॉलीवुड के स्क्रिप्ट राइटर ने लिखी है, क्योंकि जिस तरीके से प्लॉट तैयार किया गया, जिस तरीके से शूटर्स को बुलाया गया, जिस तरीके से कत्ल किया गया, वो वाकई में अपने आप में हैरान कर देने वाला था। और कत्ल हुआ एक एसेट का, पाकिस्तान के ISI का एसेट था जो नेपाल में रहता था, नाम था दिलश मिर्ज़ा दिलशाद बेग। मिर्ज़ा दिलशाद बेग basically ISI के लिए काम करता था और उसका नेपाल में काफ़ी दबदबा था। कई सारे काम उसके धंधे थे उल्टे सीधे, जिसमें एक तो हथियारों की सप्लाई जो थी वो किया करता था पाकिस्तान से, जो हथियार नेपाल आते थे उनको भारत में सप्लाई करने का काम करता था। इसके अलावा दिलशाद बेग जो है, जो दाऊद मुंबई में जो भी गैंग्स हैं उनके जो शूटर्स होते थे उनके पासपोर्ट बनवाना, फर्जी पासपोर्ट बनवाना और उनको पाकिस्तान भेजना। इसके अलावा जो आतंकी जो भारत में रह रहे थे और उन्हें कोई भी वारदात करने के बाद, कोई भी विस्फोट करने के बाद जब भागना पड़ता था तो वो सीधा नेपाल जाते थे और नेपाल में मिर्ज़ा शादाब बेग, दिलशाद बेग जो था वो इनके पासपोर्ट बनवाया करता था नकली, और वहाँ से इन नकली फर्जी पासपोर्टों की मदद से ये आतंकवादी जो होते थे वो नेपाल के रास्ते पाकिस्तान भाग जाया करते थे। एक काम और करता था मिर्ज़ा दिलशाद बेग, और ये काम था गाड़ियाँ चुराने का। नब्बे का दशक था और नब्बे के दशक में जो गाड़ियाँ थी उनकी संख्या काफ़ी कम थी और बहुत महंगी भी मान, मांगी मानी जाती थी। तो बहुत सारे जो कार जैकर्स हैं, जो गाड़ी चोरी करने वाले हैं, उनका कांटेक्ट जो था मिर्ज़ा दिलशाद बेग से था और वो गाड़ियाँ चुराते थे। और ये गाड़ियाँ चुराई जाती थी मध्य प्रदेश से, उत्तर प्रदेश से, मुंबई, दिल्ली और यहाँ तक कि कोलकाता। कोलकाता यानी बिल्कुल सुदूर जो एक तरीके से कहा जाना चाहिए भारत का हिस्सा है, यानी एक छोर से दूसरे छोर तक गाड़ियों को लाया जाता था चुरा के और उसके बाद फिर नेपाल में ले जाया करता था, ले जाया करता जाया करता था। नेपाल में मिर्ज़ा दिलशाद बेग का बहुत बड़ा एक गैराज था और चोरी की सारी गाड़ियाँ वहीं पे जाके खड़ा हुआ करती थी। और ये बात भी नहीं है कि लोगों को मालूम ना हो, पुलिस को, वहाँ नेपाल की पुलिस को ना मालूम हो या नेपाल की सरकार को ना मालूम हो या नेपाल के प्रशासन को ना मालूम हो कि ये जो गैराज में गाड़ियाँ खड़ी रहती हैं वो चोरी की हैं। लेकिन बावजूद इसके नेप, नेपाल में दिलशाद बेग का दबदबा कुछ ऐसा था कि कोई भी उस पर हाथ डालने के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि उसके न केवल ISI से जो उसके संबंध थे उनका उसको फ़ायदा मिलता था। इसके अलावा जो नेपाल की सरकार है, नेपाल की जो पाकिस्तान की एम्बेसी है, उसमें जो डिप्लोमेट हुआ करते थे उनका भी हाथ इसके ऊपर रहता था। तो एक तरीके से पूरे न केवल जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं भारत के लिए, भारत की, उनके लिए सरदर्द बन गया था, बल्कि जो पुलिस है, चाहे वो उत्तर प्रदेश पुलिस हो चाहे मध्य प्रदेश पुलिस हो, उनके लिए भी सरदर्द बन गया था। उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए इस वजह से सरदर्द बन गया था क्योंकि उस वक्त पे नब्बे के दशक में पुलिस जो थी वो इतनी हाईटेक नहीं थी। दूसरी बात यह है कि उस टाइम पे माफिया राज था तो पुलिस वालों की इतनी चलती भी नहीं थी, गुंडागर्दी इतनी ज़्यादा होती थी, फिरौती के लिए अपहरण, वसूली, हत्याएं, ये बहुत नॉर्मल चीज़ें हुआ करती थी। यानी कानून का राज जो था नब्बे के दशक में उस तरीके से नहीं था जो आज आज है। यानी आज अगर UP पुलिस चाहे तो किसी भी ऑपरेशन को करके और जो भी अगर कोई छुपा हुआ है तो उसको वहाँ से निकाल के ले आती है, लेकिन उस वक्त ऐसा नहीं था। दूसरी तरफ जो एजेंसियाँ थी, एजेंसीज थी वो भी बड़ी परेशान थी, क्योंकि चाहे वो दाऊद गैंग के गुर्गे हों या और भी कोई अंडरवर्ल्ड से वास्ता रखने वाले लोग हैं, वो भाग के सीधा नेपाल आ जाते थे, कोई वारदात करते थे, मुंबई से भागे नेपाल, नेपाल में वीज़ा माफ़ कीजिएगा पासपोर्ट जो है वो फर्जी बन गया और उसके बाद ये लोग Pakistan चले जाया करते थे। यही हालत आतंकवादियों की थी कि देश में विस्फोट किए, देश में किसी भी आतंकी घटना को अंजाम दिया और उसके बाद ये लोग नेपाल के रास्ते Pakistan चले गए। तो पुलिस के लिए भी सरदर्द बन गया था दिलशाद बेग। और इसके अलावा जो भारतीय एजेंसियां हैं, इंटेलिजेंस ब्यूरो, RAW, क्योंकि RAW क्योंकि नेपाल जो है एक बाहर का पड़ोसी देश है, तो भीतरी जो एजेंट भीतरी जो एक तरीके से इंटेलिजेंस इनपुट जो रहता है वो इंटेलिजेंस ब्यूरो का रहता है, लेकिन बाहर के जो ऑपरेशंस हैं वो RAW के किए जाते हैं। तो अब किस तरीके से दिलशाद बेग का काम तमाम किया जाए, इस पे काफ़ी पुलिस की, उत्तर प्रदेश पुलिस, ख़ास तौर पे उत्तर प्रदेश पुलिस और जो एजेंसी है उनकी आपस में बहुत गंभीर चर्चा चली। और चर्चा कर चलने के बाद एक नाम सामने आया कि एक आदमी है जो मिर्जा दिलशाद बेग को उड़ाने में मदद कर सकता है पुलिस की और एजेंसीज़ की। ये नाम था बबलू श्रीवास्तव का। शायद आप लोगों ने किसी ने नाम सुना होगा या नहीं सुना होगा, लेकिन बबलू श्रीवास्तव नब्बे के दशक में उसकी तूती बोलती थी, केवल UP में नहीं पूरे देश में बबलू श्रीवास्तव ने कई सारी किडनैपिंग, हत्याएं, वसूली और जिस तरीके के आप कहा जाना चाहिए जितने भी घिनौने या संगीन जो अपराध हैं, घिनौने तो नहीं कहेंगे क्योंकि जो जितने भी संगीन अपराध जो है उनमें बबलू श्रीवास्तव शामिल था और उसके पास कई जो लड़के थे उसके गैंग में शामिल थे, शूटर्स काफ़ी सारे थे उसके पास। तो बबलू श्रीवास्तव उस वक्त, जहाँ तक मेरी जानकारी है, नैनी जेल जेल जो है इलाहाबाद में, वहाँ पे बंद था। तो बबलू श्रीवास्तव को इस वजह से चुना गया क्योंकि बबलू श्रीवास्तव जो था दिलशाद बेग का, मिर्ज़ा दिलशाद बेग का बहुत ही खास था, मिलने वाला था, दोस्त था। तो एजेंसीज को लगा कि अगर बबलू श्रीवास्तव उनके पक्ष में आ जाए तो हो सकता है कि मिर्ज़ा दिलशाद बेग का काम किया जा सकता है। इसके बाद मिर्ज़ा बबलू श्रीवास्तव को अप्रोच किया गया। UP पुलिस का एक अधिकारी बबलू श्रीवास्तव से मिलने के लिए जेल में गया और ये अधिकारी जो था वो बबलू श्रीवास्तव को काफ़ी दिन पहले से जानता था और यहाँ पे उसने एक प्रपोज़ल रखा बबलू श्रीवास्तव के सामने कि इस तरीके से UP पुलिस भी परेशान है और देश की जो एजेंसीज़ हैं वो भी परेशान हैं और इस ये जो मिर्ज़ा दिलशाद बेग है वो सिरदर्द बन गया। अब बबलू बबलू श्रीवास्तव ने बोला कि हमारा दोस्त है, हम कैसे आपका जो कह रहे हैं, क्योंकि वो तो ख़त्म करने के लिए कह रहे थे कि हम कैसे इसको मार दें, लेकिन जब देश का हवाला दिया गया और आतंकी घटनाओं का हवाला दिया गया तो बबलू श्रीवास्तव था वो तैयार हो गया और उसने बोला कि चलिए ठीक है, अगर आप इतना कह रहे हैं और देश का वास्ता दे रहे हैं तो हम इस पर काम करते हैं। तो बबलू श्रीवास्तव के गैंग में लड़के बहुत सारे थे, एक लड़की थी बबलू श्रीवास्तव के गैंग में जिसका नाम था अर्चना, पूरा नाम जहाँ तक मुझे आ रहा है अर्चना शर्मा। और ये अर्चना शर्मा जो थी बहुत तेज़ तर्रार जो थी महिला थी और काफ़ी खूबसूरत ये लड़की थी। और इसके अलावा अर्चना श्रीवास अर्चना शर्मा जो है पहले एक ऑर्केस्ट्रा जो था उसमें काम किया करती थी और ये ऑर्केस्ट्रा उस टाइम पे इतना फेमस हुआ करता था कि पूरे ख़ास तौर पे दुबई में इसके बहुत ज़्यादा शोज़ हुआ करते थे, मुंबई में तो हुआ ही करते थे और उसमें ये अर्चना शर्मा जो है वो भी काम किया करती थी। दुबई में एक शो हुआ था, तब ये अर्चना शर्मा वहाँ पे गई थी और इसी दौरान बबलू श्रीवास्तव की जो जानकारी थी वो अर्चना शर्मा से हुई और तब से ये दोनों एक दूसरे के संपर्क में आ गए। अब बबलू श्रीवास्तव ने कहा कि और तो किसको भेजें, पहले तो जाल में फंसाना पड़ेगा। तो बबलू श्रीवास्तव ने अर्चना शर्मा को भेजा मिर्ज़ा दिलशाद बेग के पास और उसके पहले मिर्ज़ा दिलशाद बेग को ये फ़ोन किया कि एक लड़की है जिसका नाम अर्चना शर्मा है और इसके ऊपर काफ़ी केसेस चल रहे हैं भारत के अंदर और पुलिस जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है, तो आप कुछ दिन के लिए इसको नेपाल में रख लीजिए और जब भी थोड़ा मामला शांत हो जाएगा, यानी पुलिस की जो दबिश है या पुलिस के जो परेशान करने का जो सिलसिला है वो थोड़ा कम हो जाएगा, तो हम आप इसको वापस बुला लेंगे। तो मिर्ज़ा दिलशाद बेग क्योंकि जानता था बबलू श्रीवास्तव को, कई सारे आ, काम किए थे संग में मिलके इन लोगों ने, तो मिर्ज़ा दिलशाद बेग ने कहा कि ठीक है आप भेज दो। तो बबलू श्रीवास्तव ने अर्चना शर्मा को नेपाल भेज दिया। अर्चना शर्मा को पहले एक मकान दिखाया गया जिसमें उसको कहा गया कि आप यहाँ पे रह जाइए, तो उसने मना कर दिया कि मैं इधर नहीं रहूँगी, ये मकान छोटा है, मुझे थोड़ा बड़ा मकान चाहिए।
एक दूसरा मकान दिखाया गया, वो मकान था काफ़ी अच्छा वो मकान था। उसमें ख़ास बात ये थी कि एक तो उस मकान की दो एंट्रेंस थी, एक आगे की तरफ थी, एक पीछे की तरफ थी। जिस तरीके से पूरी वारदात को अंजाम देने के लिए प्लानिंग की गई थी, उस हिसाब से वो मकान बिल्कुल फिट बैठता था। और ये भी था कि मकान के आसपास जो आबादी थी वो थोड़ी कम थी और मकान के पास में ही एक एसटीडी पीसीओ का बूथ भी था, यानी अगर कोई संदेश देना हो या किसी को फ़ोन करना हो तो वो भी तुरंत कर सकती थी अर्चना शर्मा। हालांकि जब अर्चना शर्मा शिफ्ट हुई, ये एक करीबन जून के महीने में, मई जून के, मई जून उन्नीस सौ, हाँ, मई जून उन्नीस सौ अट्ठानवे की बात है, तो जब अर्चना शर्मा वहाँ पे शिफ्ट हुई तो उसके कुछ दिन बाद ही उसने जो टेलीफोन है वो भी वहाँ पे अपने घर के अंदर लगवा लिया। अब दिन बीतने लग गए और अर्चना शर्मा बार बार मिर्ज़ा दिलशाद बेग को फ़ोन करती और उससे बात करने की कोशिश कर सक करती थी, लेकिन मिर्ज़ा दिलशाद बेग जो था वो पता नहीं क्यों अर्चना शर्मा से बिल्कुल दूरी बनाए रखता था। उसने कई बार अर्चना शर्मा ने मिर्ज़ा दिलशाद बेग को फंसाने की कोशिश की, झांसे में लेने की कोशिश की कि वो उसके घर पे आ जाए, लेकिन वो तैयार नहीं हुआ। बबलू श्रीवास्तव ने अर्चना शर्मा को फ़ोन किया कि भाई बताओ क्या हुआ, काम हुआ या नहीं हुआ? तो उसने बताया कि मैंने तो कई बार फ़ोन किया मिर्ज़ा दिलशाद को, लेकिन ये जो आदमी है ये आने के लिए तैयार नहीं होता और अगर आप बोलोगे तो हो सकता है कि ये आ जाए। तो बबलू शर्मा श्रीवास्तव ने कहा ठीक है चलो हम बात करके बताते हैं तुम्हें। तो अब बबलू श्रीवास्तव ने जब बात करी और बबलू श्रीवास्तव ने बोला कि उसको कि ये अर्चना शर्मा आपको इतना बुलाती है अपने घर पे, आप जाते नहीं हो। तो उसने बोला कि आप उसके पास जाइए, वो बड़ी अकेली है लड़की और देखिए अनजान देश में आई हुई है, पहले से ही परेशान है, तो थोड़ा अगर आप जाओगे उसके पास बातें बातें करोगे तो मन बहल जाएगा। तो उसने कहा ठीक है, अब अगली बार फ़ोन आएगा तो हम चले जाएंगे। तो इस बार अर्चना शर्मा ने फिर से फ़ोन किया मिर्ज़ा दिलशाद बेग को और उसको से बातचीत हुई तो मिर्ज़ा दिलशाद बेग आने के लिए तैयार हो गया। तो अर्चना शर्मा ने बोला कि मैं आज आपके लिए बहुत अच्छा मटन बनाऊंगी और आप रात के खाने पे घर पे आ जाइए। तो मिर्ज़ा दिलशाद बेग तैयार हो गया और करीबन सात बजे का जो टाइम था वो रखा गया खाने के लिए। इसके बाद अर्चना अर्चना शर्मा ने ये बात बबलू श्रीवास्तव को बताई। और यहाँ पे मैं आपको एक बात बता दूं कि जब अर्चना शर्मा आई थी नेपाल, उसके कुछ ही दिन बाद जो बबलू श्रीवास्तव के शूटर थे वो भी जो थे वो नेपाल आ गए थे। और कुछ शूटर जो थे वो क्योंकि ये मिर्ज़ा दिलशाद बेग जो है वो दाऊद गैंग के करीबी था, तो कुछ शूटर जो छोटा राजन गैंग के थे वो भी पहुंच गए थे नेपाल। और।
ये बेसिकली बस उस तारीख का इंतज़ार कर रहे थे कि जिस दिन मिर्जा मिर्ज़ा दिलशाद बेग अर्चना के घर पहुंचता है उसी दिन उसका काम तमाम कर दिया जाएगा। तो 29 जून उन्नीस सौ अट्ठानवे की बात है जब मिर्ज़ा को घर पे आना था अर्चना के, और जो प्लान बनाया था उसी हिसाब से उसको ठिकाने भी लगाना था। तय ये हुआ कि जब अर्चना शर्मा बालकनी में आएगी तो समझ लेना कि मिर्ज़ा दिलशाद बेग घर पे आ गया है और शूटर जो है वो तैयार हो जाए। तो तय वक्त पे मिर्ज़ा दिलशाद बेग जब पहुंचा तो जब वो अर्चना शर्मा के घर के अंदर दाखिल हुआ तो वो सामने वाले रास्ते से, दो रास्ते थे जैसे मैंने बताया, तो वो सामने वाले रास्ते से दाखिल हुआ और उसके बाद वो घर चला, ऊपर जो अर्चना शर्मा का घर था वहाँ पे वो चला गया, पहली मंजिल पे घर था। उसके बाद बातें होती रहीं और अर्चना शर्मा ने बोला कि मैं, आप बैठिए, मैं खाना लेने लेकर आती हूँ, और वो किचन की बजाय बालकनी में चली गई। किचन से लगी हुई बालकनी थी, वो बालकनी में चली गई। मिर्ज़ा दिलशाद बेग बड़ा शातिर आदमी था, वो देख रहा था कि भाई ये खाना लेने गई थी किचन में, ये बालकनी में क्यों चली गई, तो उसको शक हुआ। उसको शक हुआ तो अब जब वो खाना लेके आई अर्चना शर्मा तो उसके बाद मिर्ज़ा दिलशाद बेग अचानक उठा और वहाँ से चला गया। उसने बहुत रोकने की कोशिश करी कि भाई रुक जाओ, खाना खा के जाइएगा, लेकिन जो मिर्ज़ा दिलशाद बेग था उसको लग गया था कि कुछ ना कुछ लफड़ा है, इस वजह से ये जो दिलशाद था, मिर्ज़ा दिलशाद बेग, वो वहाँ से चला गया। इस बार वो सामने वाले रास्ते से नहीं गया, सामने वाला रास्ता वहाँ जहाँ पे शूटर इंतज़ार कर रहे थे, जबकि बल्कि वो पिछले वाला जो रास्ता था उससे वो निकल गया। और अर्चना शर्मा जो थी उसका गला सूख गया। अब वो जैसे ही मिर्ज़ा दिलशाद बेग निकला वो उसके पीछे पीछे भागी और वहाँ पे जो सामने जो शूटर तैनात थे उनको पता है कि वो तो निकल गया है जल्दी जल्दी में और तुम लोग ज़्यादा दूर नहीं गया होगा, जाके उसका पीछा कर लो और हो सकता है कि तुम्हें रास्ते में मिल जाए। इसके बाद जो शूटर थे जिसमें फरीद तनाशा था, एक शूटर का नाम मंजीत सिंह मंगे था, ये जो दो शूटर थे ये उस रास्ते पे गए जिस रास्ते पे मिर्ज़ा दिलशाद बेग का घर था। काफ़ी इन लोगों ने गाड़ी बाइक वाइक तेज़ चलाई, लेकिन ये एग्जैक्टली तब पहुंचे जब मिर्ज़ा दिलशाद बेग जो था वो अपने घर के अंदर घुसने वाला था। तो जैसे ही वो घुसने वाला था, अचानक जो मंजीत सिंह मंजीत सिंह मंगे जो एक शूटर था, उसने आवाज़ लगाई मिर्ज़ा दिलशाद बेग को, क्योंकि वो उसको जानता था तो वो रुक गया उसकी आवाज़ सुन के और वो दोनों बात करने लग गए। वो बात कर ही रहे थे कि अचानक मंगे के साथ जो दूसरा शूटर था जिसका नाम फरीद तनाशा था, फरीद तनाशा ने अपनी पिस्टल निकाली और पिस्टल निकालने के बाद उसने ताबड़तोड़ जो फायरिंग है वो शुरू कर दी। जब फरीद तनाशा ने फायरिंग करी तो मंजीत सिंह मंगे था, उसने भी फायरिंग शुरू कर दी। तो करीबन आठ से दस गोलियां जो थी वो इन लोगों ने मिर्ज़ा शाद दिलशाद बेग को मारी और ये मौके से फ़रार हो गए। मिर्ज़ा दिलशाद बेग की मौके पर ही मौत हो गई, हालांकि अस्पताल ले जाया गया था, लेकिन आठ से दस गोलियां जब लगी तो उसकी मौत हो चुकी थी। इसके बाद ये फरीद तनाशा और जो मंजीत सिंह मंगे थे ये वापस हिंदुस्तान आ गए और इस तरीके से एक अंडरवर्ल्ड डॉन ने भारतीय एजेंसी की एक ISI के एजेंट को मारने में मदद करी। ऐसी मिसालें कम ही मिलती हैं जब जो एजेंसियां हों, जो खुफिया एजेंसियां हों, उनको अंडरवर्ल्ड डॉन की मदद लेनी पड़े किसी को, किसी का कत्ल करने में, लेकिन ऐसा हुआ। अब आपका सवाल ये भी होगा कि अर्चना शर्मा का क्या हुआ, तो मैं यहाँ पे आपको ये बताता चलूँ कि अर्चना शर्मा जो थी वो इस वारदात के बाद अचानक गायब हो गई और आज तक ये नहीं मालूम कि अर्चना शर्मा कहाँ है। लोगों का कहना यह है कि बबलू श्रीवास्तव ने नेपाल में ही उसका कत्ल करवा दिया और उसकी लाश को डिस्पोज ऑफ करवा दिया, क्योंकि उसका ये मानना था कि उसको कई सारे राज जो थे बबलू श्रीवास्तव गैंग के मालूम थे, खुद बबलू श्रीवास्तव के कई सारे राज थे जो उसको मालूम थे। अगर ऐसे में बबलू श्रीवास्तव को लगता था कि ये आज नहीं तो कल नहीं तो परसों उसके लिए खतरा साबित हो सकती है। तो अर्चना शर्मा का इस वारदात के बाद, मिर्जा दिलशाद बेग की हत्या के बाद आज तक कोई अता पता नहीं है। तो आज की कहानी का सिलसिला केवल यहीं तक। अगले हफ्ते फिर आपके साथ मिलूंगा नई कहानी के साथ।